बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इफ़्तार के लिए मज़ेदार सी रेसिपी के साथ आप सबके सामने हाज़िर हूँ। आज लेकर आई हूँ Bread Bombs की रेसिपी जो कि बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही मज़े के बनते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी, फुल वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा, कोई भी स्टेप स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ले रही हूँ 300 ग्राम चिकन, जिसकी छोटी छोटी बोटियाँ मैंने करवा ली थी। अब उसमें शामिल किया हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा लिया है मैंने हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्चें ले रही हूँ हाफ़ टी स्पून। थोड़ा सा तीखा और स्पाइसी सा हम इस को रेडी करेंगे तो इसमें मैं Black paper भी शामिल करूँगी। नमक लिया है हाफ़ टी स्पून, लहसुन पाउडर हाफ़ टी स्पून और काली मिर्चों का पाउडर भी हाफ़ टी स्पून। कलर के लिए हम इसमें शामिल कर रहे हैं Paprika powder हाफ़ टी स्पून, इससे थोड़ा सा कलर डार्क आएगा और लुक भी अच्छी लगेगी। साथ में मैं शामिल कर रही हूँ 2 टेबल स्पून Cooking Oil और दही ले रही हूँ 3 टेबल स्पून गाढ़ा दही यूज़ कर रही हूँ। बस अब तमाम चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसको हम मैरिनेट होने के लिए रखेंगे 1 घंटे के लिए। उसके बाद इसको हम करेंगे कुक। ये देखिए रेडी है। चिकन मैरिनेट हो चुका था, 1 घंटा हो चुका है। तमाम चिकन के मैरिनेशन को हमने डाल देना है एक Fry पैन में। Oil हम ऑलरेडी इसमें शामिल कर चुके हैं तो इसमें कुछ भी नहीं शामिल करना है। बस अब थोड़ा सा हम इसमें पानी शामिल करेंगे और इसको जब तक इसमें उबाल आए अच्छे से ये पकने लगे हम इसको कुक करेंगे। ये देखिए चिकन ने पानी रिलीज़ कर दिया है। लीड को कर देंगे कवर और इसको 10 मिनट तक हमने अच्छे से पकाना है जब तक ये फुल ड्राई हो जाए। ये देखिए चिकन का तमाम लिक्विड जो है ड्राई हो चुका है। बस अब इसको थोड़ा सा और भूनेंगे, उसके बाद हम इस मैरिनेशन को करेंगे ठंडा। चिकन Stuffing बिल्कुल रेडी है, इसको रखते हैं साइड पे ठंडा होने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। एक सॉस रेडी करेंगे हम जिसे हम लगाएंगे Bread Slices पे। तो उसके लिए हमें चाहिए 2 टेबल स्पून Mayonnaise और 2 टेबल स्पून ही Chilli garlic suace। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इसको रख देंगे साइड पे। इसको हम अप्लाई करेंगे ब्रेड के स्लाइसेस पे, जिससे टेस्ट बहुत ही मज़े का आएगा। अब हमने लिए हैं Bread Slices, इनके एजेस को हम कर लेंगे कट और इन एजेस को आपने कभी भी ज़ाया नहीं करना है। इससे हम Bread Crumbs रेडी कर सकते हैं और उसके बाद जो हम कोटिंग करते हैं लास्ट में उसमें वो क्रम्स काम आते हैं।
अब हमने एक एक स्लाइसेस को रोलिंग पिन से रोल करना है और बिल्कुल थिन जो है इसको कर लेना है, बिल्कुल पतला सा। तमाम कॉर्नर्स को अच्छे से बेल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इस पर हम रेडी किया हुआ सॉस लगाएंगे ब्रश की मदद से। अब सेंटर में रखेंगे वन टेबल स्पून रेडी की हुई चिकन Filling और ऊपर से डाल देंगे Mozzarella cheese और इसको हम इस तरह से कर देंगे फोल्ड और ये बहुत ही आसानी से जो है बन जाएगा इसका बाउल, क्योंकि ऑलरेडी हम इस पर सॉस लगा चुके हैं तो जिसकी वजह से ये बहुत अच्छे से जॉइंट हो जाएगा। ये देखिए इसी तरह हमने तमाम ब्रेड जो है रेडी कर लेनी है। फर्स्ट आपने सॉस लगाना है, सेकंड चिकन की Filling इसमें रखनी है जो Stuffing हमने रेडी की थी, उसके बाद Mozzarella cheese और उसके बाद इसको बहुत ही आराम से इस तरह बंद कर देंगे। बस ये तमाम बॉलें बनाकर हमने रखनी है। उसके बाद इसकी करेंगे हम कोटिंग। कोटिंग के लिए हमने लिए हैं अंडे, दो अदद अंडों को मैंने फेंट लिया था। साइड पे रखा है Bread Crumbs और सेकंड कोटिंग हम करेंगे ब्रेड क्रम की। अगर आप चाहें तो फर्स्ट कोटिंग में ही इसको Fry कर सकते हैं, लेकिन हम इसको बॉम्ब शेप में बना रहे हैं तो थोड़ा बड़े साइज़ का बनाएंगे तो हम इसकी डबल कोटिंग करेंगे। दो बार हमने इसको अंडे में डिप किया है और दो बार ही हम इसको ब्रेड क्रम में कोट करेंगे। बस ये इस तरह से, और लास्ट में आपने जब कोटिंग कर देनी है तो हाथों से इसको इस तरह से प्रेस कर देना है, क्योंकि जब हम Fry करेंगे तो ये इसका जो ऊपर का कोट है ये बिल्कुल भी Oil में नहीं निकलेगा। Oil को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था और वन बाय वन इन बॉल्स को हमने मीडियम टू लो हीट पे गोल्डन होने तक Fry करना है। जैसे ही एक साइड पे कलर आ जाएगा, साइड को करते जाएंगे टर्न और इसको डार्क गोल्डन होने तक Fry कर लेना है अच्छे से। इस रेसिपी को इफ्तार में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों और बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगी और ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और इस रेसिपी का फीडबैक भी मुझे लाजमी दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं और मज़ेदार सी इफ्तार और सहरी की रेसिपीज़ के साथ इंशाल्लाह जल्द ही। अल्लाह हाफिज़।